Hello everyone, welcome to my YouTube channel MechEngg Talks. Friend, यहाँ पर भेल भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की तरफ से जूनियर इंजीनियर लेवल की परमानेंट रिक्रूटमेंट निकाली जा चुकी है। यहाँ पे मैंने जब इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आया था, मैंने ऑलरेडी आप सभी लोगों को वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म कर दिया था और आज यहाँ पर इनका फुल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, जहाँ पर डिग्री और डिप्लोमा वाले बच्चों को एलिजिबल किया गया है। हम इस वीडियो में डिटेल में हर एक पॉइंट को देखने वाले हैं, क्या होने वाला है, आपका एज लिमिट, क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, सिलेक्शन का प्रोसेस रखा गया है, डीवी में कितने बच्चों को बुलाया जाएगा, सैलरी, फॉर्म की फीस, इंपॉर्टेंट डेट्स, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है, हर एक पॉइंट को हम इसी वीडियो में देखेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिएगा। आप इस वीडियो की स्पीड को यहाँ पर वन पॉइंट फाइव एक्स कर सकते हैं, जिससे कि यहाँ पे आपका टाइम भी सेव हो जाएगा। बट फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि टेक्निकल फील्ड से संबंधित हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपको टाइम से मिलते रहे और आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना होने, होने पाए। और फ्रेंड, जितना मैक्सिमम हो सके प्लीज़ अपने सभी दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करिए, जिससे कि सबकी हेल्प हो जाएगी और मेरी भी हेल्प हो जाएगी। तो पहले हम चलते हैं भेल की ऑफिशियल नोटिफिकेशन तरफ, देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है। तो फ्रेंड, हम यहाँ पे इस समय भेल के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे नीचे आना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सुपरवाइजर ट्रेनिंग जो आपका जूनियर इंजीनियरिंग पोस्ट होती है, तो यहाँ मैकेनिकल सुपरवाइजर ट्रेनिंग सिविल और सुपरवाइजर ट्रेनिंग एचआर में वैकेंसीज निकाली गई हैं। हम बात करें कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज किस किस ब्रांचेज में निकाली गई हैं, तो यहाँ पे देखिए पावर सेक्टर में सिविल में टोटल थर्टी वैकेंसी, मैकेनिकल में टोटल थर्टी वैकेंसी, एचआर में टोटल यहाँ पाँच वैकेंसी निकाली गई है। आप यहाँ पे अपना कैटेगरी वाइज अपना सीट का आप डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। वहीं नीचे आप आएंगे तो एचआर डिपार्टमेंट में corporate office, HEP Bhopal, HPEP Hyderabad, HPBP Trichy, HEEP Haridwar और टीपी झांसी में टोटल वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें फिर यहाँ टोटल, तो यहाँ टोटल जो है सेवेंटी फाइव वैकेंसीज निकाली गई हैं। सेवेंटी फाइव वैकेंसीज में देखिए यहाँ पे स्टार लगा हुआ है, थ्री वैकेंसीज जो रिजर्व की गई हैं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए। ठीक है, हम बात करते हैं सुपरवाइजर ट्रेनिंग, जो, जो तो जो आपकी सुपरवाइजर ट्रेनिंग की वैकेंसी है मैकेनिकल और सिविल की, ये आपकी परमानेंट जॉब होने वाली, बट यहाँ पे आपको जॉब लगने के बाद कम से कम यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट साइट पे आपको दस साल यहाँ पे ये काम करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये इनका रूल दिया हुआ है। हम बात करते हैं यहाँ पे कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो यहाँ पे हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सुपरवाइजर ट्रेनिंग मैकेनिकल के लिए अगर आपने फुल टाइम का डिप्लोमा किया हुआ मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, बिल्कुल आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे एक सितंबर दो हज़ार तेईस को आपकी एज लिमिट सत्ताईस साल होनी चाहिए। ठीक है, हम मार्क्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपका मिनिमम सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए। एस सी एस टी वाले बच्चों के लिए यहाँ पे मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स रखा गया है। सिमिलरली यहाँ पे सुपरवाइजर ट्रेनिंग सिविल वाले बच्चों के लिए अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ सिविल इंजीनियरिंग से सिक्सटी फाइव परसेंट और सिक्सटी परसेंट आपके मार्क्स हैं, बिल्कुल आप यहाँ एलिजिबल किए गए हैं।
नेक्स्ट फ्रेंड आपका एचआर की पोस्ट की है, तो यहाँ पे सुपरवाइजर ट्रेनिंग एचआर में अगर आपने full time regular bachelor degree किया हुआ है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में या सोशल वर्क में या बिजनेस मैनेजमेंट में या बीबीएस और बीएमएस किया हुआ है रिकॉग्नाइज इंडियन यूनिवर्सिटी से, बिल्कुल आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपका सिक्सटी फाइव परसेंट और यहाँ पे आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए नीचे आपको आना है, यहाँ पे एज रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे आप गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग पीडब्ल्यूडी वाले बच्चों को, एससी एसटी वाले बच्चों को जो भी आपको एज में रिलैक्सेशन देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको वो एज में रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें आपका सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया, तो यहाँ पे देखिए आपका सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका दो स्टेज में आपको देखने को मिलेगा। पहला स्टेज यहाँ पे आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, दूसरा आपको यहाँ पे डीवी होगा, ठीक है। तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में बात करें तो यहाँ पे जब आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा उसके बाद जो बच्चे शॉर्टलिस्ट होंगे डीवी के लिए, तो यहाँ पे सीट के अगेंस्ट में वन रेशियो थ्री में यहाँ बच्चों को बुलाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर एक सीट पे यहाँ पे आपको तीन बच्चों को यहाँ पे बुलाया जाएगा डीवी के लिए, यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है। सेकेंड स्टेज आपको यहाँ पे डीवी होने वाला, तो यहाँ पे कोई भी आपसे इंटरव्यू की डिमांड नहीं की गई है, ठीक है। सबसे अच्छी बात है आपके लिए। अब हम, हम बात कर लेते हैं ट्रेनिंग के लिए और आपका सैलरी के लिए। तो देखिए आपका ट्रेनिंग में आपका इनिशियली एक साल का ट्रेनिंग होगा, जिसमें आपको ट्रेनिंग पीरियड में आपका बेसिक पे बत्तीस हज़ार मिलने वाला है। तो आपकी सैलरी अराउंड ऑफ 32,000 से लेकर एक लाख रुपए के बीच में आपकी सैलरी वेरी करेगी। और ट्रेनिंग एक साल ट्रेनिंग के बाद आपको सक्सेसफुली सुपरवाइजर मतलब जूनियर इंजीनियर के पोस्ट पे आपको हायर कर लिया जाएगा, जिसका आपका बेसिक पे thirty three thousand five hundred होगा, जिसकी सैलरी आपकी thirty three thousand five hundred से लेकर एक लाख बीस हज़ार के बीच में वेरी करेगी। यहाँ पे आपको बेसिक पे के अलावा यहाँ पे आपको डीए भी मिलेगा, पर्क्स जो आपको एडिशनल मिलता है, अलाउंसेज मिलेगा, जो आपको बेनिफिट्स मिलेगा, लीव, मेडिकल फैसिलिटीज़, मतलब आपको सभी कुछ बेनिफिट्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर पर एनम सैलरी की बात करें तो आपका सीटीसी यहाँ पे अप्रॉक्स आपका साढ़े सात लाख रुपए आपको यहाँ पे सीटीसी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो जो, तो जो आपका भेल के अकॉर्डिंग जो भी आपका मेडिकल स्टैंडर्ड होता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको मेडिकल भी देखने को मिल जाएगा। फॉर्म कैसे फिलअप करना है तो अभी आपको वीडियो के एंड में मैं आपको गाइड कर दूंगा कैसे फॉर्म फिलअप करना है, तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिएगा। फॉर्म आपको यहाँ पे ऑनलाइन फिलअप करना है और आपको ऑनलाइन फिलअप का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, इसको मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे दूंगा। और फ्रेंड आपको जो पीडीएफ है इस पीडीएफ को मैं अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगा, तो जो बच्चे अभी तक मुझसे टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हुए हैं प्लीज़ टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस का। तो यहाँ पे देखिए आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है you R, E W S और ओ बी सी वाले बच्चों के लिए यहाँ पे application fees five hundred, five hundred rupees रखी गई है। वहीं पे आपकी प्रोसेसिंग फीस ढाई सौ रुपये प्लस जी एस टी, मतलब आपको टोटल अप्रॉक्स जो है seven ninety five rupees application fees देखने को मिल जाएगा। वहीं एस सी एस टी वाले बच्चों के लिए, पी डब्ल्यू डी वाले बच्चों के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं रखी गई है, बट आपसे प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे लिया जाएगा ढाई सौ प्लस जी एस टी, तो यहाँ पे आपका टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ आपका एप्लीकेशन फीस देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पे देखिए एक पॉइंट मेंशन किया हुआ, in case of multiple submission of online application from same applicant only the last eligible application shall be considered, ठीक है। तो प्लीज़ एक ही बार फॉर्म फिलअप करिए, अगर बार बार फॉर्म फिलअप करते हैं तो आपका जो लास्ट में जो आप फॉर्म फिलअप करेंगे उसी को यहाँ पे आपका कंसिडर किया जाए, तो कोई मतलब नहीं, आप सिंपल से एक ही बार फॉर्म फिलअप करिएगा, ठीक है। यहाँ पे अगर यहाँ पे देखिए एग्जाम सेंटर की बात नहीं किया गया यहाँ पे, लेकिन मेंशन किया गया all applicant will be given option to choose amongst test centre venue up to तीन चॉइस। मतलब जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपको वहाँ तीन चॉइस मिलेगा फॉर्म फिलअप करने का। तो आप परेशान मत होइएगा, जब इनका फॉर्म का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा मैं आपको स्टेप बाय स्टेप मोबाइल से कैसे फॉर्म फिलअप करना है उसके लिए गाइड कर दूंगा। तो वहाँ पर आपको ये भी मेंशन हो जाएगा कि आपको कौन कौन से एग्जाम सेंटर देखने में। तो आप सिंपली सा चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, आपको सभी अपडेट सभी डिटेल्स आपको टाइमली मिलती रहेगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का। तो यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे आप देखिए क्लियरली मेंशन किया हुआ candidate should be able to furnish their degree या final year marksheet at the time of DV. तो डीवी के समय आपके हाथ में आपका फाइनल ईयर का मार्कशीट या फाइनल ईयर का डिग्री आपके पास होना अनिवार्य है। और फ्रेंड सबसे इंपॉर्टेंट बात आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ मेल आईडी अपना एक्टिवेट रखा करिए, मेल को रेगुलरली चेक करते रहा करिए। दो सेकंड लगता है मेल को चेक करने के लिए, आप स्पैम फोल्डर को बार बार चेक करते रहिए। यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया होगा क्योंकि कोई भी कम्युनिकेशन होगा तो आपको मेल के द्वारा दिया जाएगा। अभी सिंपली से बहुत सारा केस आपको देखने को मिला हुआ है टी एच डी सी वाले बच्चों के साथ और एन एच पी सी वाले बच्चों के साथ, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को मेल आके रखा हुआ था, उन्होंने उन्होंने अभी तक अभी तक रिप्लाई नहीं किया था। अब उनका मैसेज आया सर अभी मैंने मेल देखा, क्या मेरा सिलेक्शन होगा? ठीक है, आप रिप्लाई तो कर देंगे, बट उन्होंने आपको डेट दिया था, आपने उस डिजायर डेट में रिप्लाई नहीं किया है, तो आपके चांसेस ऑलरेडी यहाँ पे कम हो गए। इसलिए बार बार बोलता हूँ मोबाइल नंबर और मेल आईडी हमेशा ऐसा दीजिए जो आपका हमेशा एक्टिवेट रहेगा, ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। फ्रेंड हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन ओपनिंग हो जाएगा 25 अक्टूबर सुबह 10 बजे से, जो आपका लास्ट डेट रखा गया 25 नवंबर 11:45 तक, ठीक है। और आपका एग्जाम का डेट मेंशन कर दिया इन्होंने टेंटेटिव मंथ ऑफ दिसंबर। तो यहाँ पे सभी डेट्स मिलकर हम चलते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट तरफ और देखते हैं वहाँ कैसे आपको फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना होगा। तो फ्रेंड हम यहाँ पे इस समय भेल के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं, आपको इसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आप जूम करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा डिटेल एडवर्टीजमेंट। आपको इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पीडीएफ ओपन होकर आ जाएगा। ये आपका न्यूज़पेपर का एडवर्टीजमेंट है, या आपका मेडिकल एग्जामिनेशन रूल्स, भेल के मेडिकल एग्जामिनेशन रूल्स। अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप इसको देख सकते हैं। कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है अप्लाई ऑनलाइन और कैंडिडेट, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए। बट आप यहाँ पे साइड में आके देखेंगे तो यहाँ पे आपका 25 अक्टूबर से तो ये दिखा रहे हैं कि आपका ऑनलाइन हो गया, बट यहाँ पे नीचे देखिए इन्होंने मेंशन किया हुआ है नीचे due to technical reason the opening of BHEL website will be 27 अक्टूबर, मतलब 27 अक्टूबर को यहाँ पे आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। तो परेशान नहीं होइएगा, मैं सब, मैं आप सभी लोगों के लिए 27 अक्टूबर को एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कैसे आपको मोबाइल से step by step form fill up करना। तो प्लीज़ उस वीडियो को देखने के बाद फॉर्म फिलअप करिएगा, जिससे कि आपसे गलती होने के चांसेस कोई भी ना रहे। और इसीलिए बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिए, जिससे कि ऑथेंटिकेट वीडियो आपको टाइम से मिल सके। तो फ्रेंड I hope ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए यूजफुल साबित हुआ होगा।
फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, जितने भी आपके दोस्त हैं उन तक वीडियो शेयर करिएगा, जिससे कि सबकी हेल्प हो जाएगी और मेरी भी हेल्प हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.